भगवान श्री कृष्ण का जन्मदिन यानी janmashtami सिर्फ एक दिन दूर है। ऐसे में अहमदाबाद के ISKCON मंदिर में जन्मोत्सव की तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। पूरे मंदिर परिसर को ताजे फूलों से सजाया गया है। पालकी, भगवान कृष्ण की मूर्ति खरीदने और झांकी सजाने के लिए सामान की तलाश में लोगों की भीड़ बाजारों में देखी जा सकती है।
I am not aware कि यहाँ पे ये शॉप थी, तो अभी मैंने देखा है तो यहाँ पे इतनी सारी वैरायटीज़ है, लाइक uh, भगवान जी के uh, वाघा से लेके उनके uh, उनके रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होनी चाहिए सब कुछ यहाँ पे है। क्लोथ्स है, डिफरेंट डिफरेंट आयुर्वेदिक आइटम्स है, किचन से लेके कितनी वैरायटीज़ है। I loved it everything.
मेरे पास एक्चुअली घर पे भगवत गीता मैं रोज़ पढ़ता हूँ रात को एक एक वर्स करके, अभी तो वही पढ़ रहा हूँ। अभी मैं थोड़ा फ्री हूँ तो मैंने सोचा एक छोटी सी किताब है Krishna the reservoir of pleasure, वो पढ़ लूँ। और ये तीन मैग्नेट है तो मेरे सोचा फ्रिज के लिए अच्छा रहेगा।
janmashtami के मौके पर शंख, रंगीन कपड़े और सजावटी सामान की मांग भी दिख रही है।
जन्मोत्सव के लिए तो काफ़ी उत्साहित है। तैयारियां आप जैसे कि देख रहे हैं बाहर काफ़ी शुरू हैं और यहाँ पे हम ख़रीदारी जो करने निकले हैं, अपने मित्रों के साथ ख़रीदारी कर रहे हैं और यहाँ पे हमने एक भगवत गीता ली है, कुछ वस्त्र लिए हैं कृष्ण जन्म के लिए, तो मिष्ठान वगैरह देख रहे हैं, तो बहुत अति उत्तेजित है मतलब कृष्ण janmashtami के लिए।
मंदिर प्रशासन के मुताबिक janmashtami के मौके पर भगवान कृष्ण को सजाने के लिए बेहतरीन गहने और कपड़े विशेष रूप से वृंदावन से मंगवाए जाते हैं।
पूरे मंदिर में अगर आप कैंपस में देखेंगे तो हमने इस बार गोकुल, जहाँ भगवान ने अपनी बचपन की लीलाएं की है, तो गोकुल थीम से हमने हम लोग ने प्रयास किया कि पूरे मंदिर को हम लोगों को सजाएं। साथ साथ में दर्शनार्थियों को प्रॉब्लम ना हो उसके लिए हमने विविध प्रकार की अलग अलग लाइंस रखी हुई है। साथ साथ में हमने इस प्रकार से व्यवस्था रखी है ताकि किसी को ज़्यादा अगर भीड़ हो जाती है तो किसी को आ, किसी प्रकार की दिक्कत ना हो जाए।
janmashtami पर भारी भीड़ के बीच श्रद्धालुओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ISKCON मंदिर में पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।